वेलकम टू आवर यूटुब चैनल इंजिनियर्स ग्रूप रेंड आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे JPSC Assistant Engineer मेंस के एक्जाम के बारे में जी हाँ जो मेंस के एक्जाम जो होने वाले थे उनके बारे हम बात करेंगे जारी की गई थी उसमें इन्होंने संग्युक्त सहायक अभियंता असैनिक यांत्रिक मुक परतियोगता परिक्षा विज्याप्यान संख्या 05 2019 के सबंद में आवेश्चक सूचना यह सूचना क्या है इसके बारे में हम लोग डिटेल में discussion करते हैं इन्होंने एक सूचना जारी किया, इसमें इन्होंने यह बताया है कि जो असिस्टेंट इंजिनियर की पडिक अक्यांम में जो भी यह ready क्यों जो भी सफल रहे हैं उसको कुछ ड़कुमेंट जहें Nora से करने उसके बाड़े हम इहां पर इन्होंने लिखा है कि संग्यूक सहाइक अभियंता एसाइनिक यांत्रिक प्रारंभिक परवेश परिक्षा में घोशित अभियारती प्रकासित बिग्यापन संख्या पांस 2019 में दिये गए निर्देश की कंडिका बारक्यू के अनुसार ओनलाइन आवेदन की मुद पर्मान पत्रों की असपश्ट एबम पठनिये सो अभी पर्मानित चाहे पड़ती यानिकी फोटो कॉपी हाड कॉपी निर्धारित अवाध्धी दिना 21 अगस्त 2020 से जह 15 सितंबर 2020 तक आयोक कार्यदा लाय में निर्धारित डाक या फिर स्पीड पोस्त के माध्यम से और बाट चाहें माध्यम से पोस्त करने है तो देखते हैं कौन-कौन सी चीज़ आपको पोस्ट करनी है JPSC Office, तो समसे पहले तो जो आप online जो कर रहेंगे उस time, आवेदन की मुदृत, हस्ताक्ष्रित परती, ठीक है, उसके सासत आपको और क्या चीज़ सेंट करनी है, वो करनी है आपको जन्म पिथी के लिए metric, या फि अब बीटेक जो भी आपने की है, उनकी जो है डिगरी या फिर मार्क सीट, जो फाइनल मार्क सीट होंगे, वो आपको सेंट करने है यहाँ पर, इसके अलावे जो जहारखन से बिलॉंग करते हैं, उनके लिए जो भी जाती पर्मान पत्त है, ठीक है, यानिकि जो भी जाती एकोनुमिकल वीकर सेक्शन के लिए पिरी के टाइम जो उन्होंने फार्म फिलब किया था, कि हम एकोनुमिकल वीकर सेक्सान से बिलॉंग करते हैं, उनको यह सर्टिट जो है सेंट करनी होगी. ठीक है, इनके अलावे जो है आपको सक्षम पदादीकारी द्वारा, नातियल लुग का इनके लिए सीमर्द अनापति पर्मानपति जहां लागू हो आपको खेल खेल कुभ पर्मानपति जहां लागू हो यह सारे डग्मेंट्स आपको जह इनके photocopy जो है self attested है ना यानिकि स्वह हस्ताक्षृत जो है photocopy आपको मतलब खुद से attested करके वह आपको जह है by post स्पीड पोस्ट के माध्यम से आपको 21 अगस्ट 2020 से लेके 15 सितंबर 2020 से तक आपको सेंड करनी है ठीक है और इन्होंने यहाप एक नोट यानि कि वैसे अभियारती जो प्राणरारम भीक परिक्षा में सफल घोसित हुए है वह अपना रजिस्ट्री डालकर .jpsc.government.in से प्राप्त कर सकते हैं यह जिनके पास वह एविलेवल नहीं हो कहीं खो गया हो ठीक है तो आप जो है रेजिस्टेशन नमबर और डेट अब बर्थ डालकर आप जो है वह ऑनलाइन जो है जो भी आवेदन की परती है वह वहांचे आप प्राप्त कर सकते हैं तथा इससे सफल अवियारती जिनके पास रेजिस्टेशन नमबर नहीं है या भूल गया है अपना इमेल डी मूबाइल नमबर तत्था जन्म टिरठी डाल कर अपना रेजिस्टेशन नमबर यह वहां से फिडीकर को परतिक होगा आपको मिल इसके अलावे इन्होंने ये बोला है कि अभ्यार्थी लिपहापे के उपर विग्यापन संख्या, पद का नाम, रेजिटेशन नमबर, एबं रॉल नमबर अंकीत करना सुनिस्चीत करेंगे, यानि कि जो आप A4 साइज के लिपहापे में सारा ड़कुमेंट्स भेजेंगे, उसके उपर सबसे पहले आपको विग्यापन संक्या, विग्यापन संक्या में हो जाएगा आपको ये 5 2019 विग्यापन संक्या हो गया, पद का नाम कि अपकी प्याइख में करना होगा, इसके ऑलावे इन्होंने एक चीज बोला है, कि ओल्लाएन आवदन कि पर ती आभी लेека प्राप्ति की अंतिम तिथी पंदर नौध दुहजार बीस के पच्चाथ प्राप्त आवेदन अभिलेक सुईकार नहीं किये जाएंगे जिन उमिदवारों से निधारी तिथी तक आवेदन की परती सहित अभिलेक प्राप्त नहीं होगा उनकी मुख पर इच्छा हेतु उमि का एक्जाम जो है लिखने नहीं दिया जा गया तो फ्रैंड आप लोग जो है सारे जो है डॉकुमेंट जलती जलती यानि की 15 सितंबर से पहले पहले यानि कि आप 10 सितंबर तक ही आपने सारे डॉकुमेंट जैब जे पीसी ऑफिस सेंड कर दिजे ताकि यह समस्या आपको आधाज पताव ड़ोज engs को किरी तक हुआ कि यूद्य कॉस्की협 अब भात कर लेते हैं एक्जाम डटी ट्ट की जपीसी ने मेंस एक्जाम के लिए जो देत जाड़ किया हूँ उन्होंने सपिके और आप नवंबर के बीच मेंगे लेंगेड़ा구요 नख़ी 9 नमबर or Shirley sechs November नमबर और आथ सूख्रनोंबर ऑर आथ नवंबर टिकर यानि जो एक्जाम होगे वो ठीडीजप्र्ट होगा यहां प्र देख सकते हैं जो सब्सक्राइब कोई जारे को होगे अपको जैर से सब्जेक्ट मिलने वाले हैं जो जो तीसरा दिन इंग्जाम होगा वो होगा आपको civil engineering paper 2 का तो friend आप लोग से जितने सारे information हमने provide की आपके लिए helpful रहेंगे यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को share और subscribe जरूर कीजिए और bell icon को press कर लिए ताकि JPSC assistant engineer से related हर वो information आप तक पहुच पाए friend अभी time कम बचे हैं और जो syllabus है वो काफी lengthy है तो आपके preparation को असान बनाने के लिए हम लोग उने एक crash course launch करेंगे ठीक है तो crash course जो है आपके response के उपर defend करता है कि आप लोगों का response रहात हम लोग इसको जल्दी launch करने वाले जो की complete जो है आपको objective प्लस subjective का complete सिले बस हम लोग जहें cover करवाएंगे ठीक है जो भी important topic है उनके बाड़े में हम लोग detail में cover करवाएंगे तो आप लोग channel को share और subscribe किजिए ताकि हम लोग ये जो crash course है वो जल्दी launch करें ठीक है तो आई होप ये जहनकारी आप लोगों के helpful नहीं होगी तो आज के वीडियो में इतना ही thank you so much